मेहज ती मिंटा दी बरसात ने इस शेर दे विच परसाशन दी पोल खोल के राख दिती जदो रखडियां तो पहला ही बजारां दे विच पानी खड़ा हो गया तस्वीरां च वेख्या जा सकते हैं कि किस तरा पानी दे विच सडका डूप गया ने बजार डूप गया है ते लोकां दे दिकाना दे विच भी पानी पार किया है तस्वीरां च वेख्या जा सकते हैं कि अधिकारियां दे दावे इस पानी दे विच तैर दे नजर आरे ने सडका तलाब बढ़ गया ने जिसकारन लोक खजल ख़़ार हो रहे ने इस पानी दे निकासी दा उचित परबंद नहीं किता गया जिसकारन इस शेर दे विच पारी पर साथ तो बाद इह हलात वेखणू में ले ने सोनी पत शेर दी कोई वी सडक जही नहीं बची जिस दे विच दो जा तिन फूट तो पानी ना पर्या होवे सारी ही चोनका दे विच पानी ही पानी वेखण नू मिल रहे है जिसकारन आन जान वले वहन चालका नू पारी परिशानिया दा सामना करना पहरे है हलांकि हर वार परसाशन दे वलो बरसाता तो पहला कई दावे किते जान दे ने पर इन दावेयां दी पोल उस वेले खुल दिया जदो बरसात हुन दिया है ते शेर दे विच एस तरह पानी जमा हो जान दै जिसकारन लोक खजल खुआर हुन दे ने यह अभी पूरा महिना सावन का जा चुका वैसे तो बारिश हुई नहीं है लेकिन गलती से आदा गंटा आज बारिश हुई है सोनिपत में सोनिपत के यह आलात है कि गीता बन का पानी रेष्ट आउत तक आ चुका है इतना पानी बढ़ चुका है आदे गंटे के बारिश में और गवा ना रोट की तो आपको शोईबत क्या हालात हुआ हुआ है उसके बाद भी हालात यह है कि कोई नालोगी जफाई नहीं कोई ब् क्या हुआ हुए हुआ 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 है जैसे दूसरे प्रणेशों में पाट का हालात है मेरे काज THE सोनिपत में तो क्या देख रहा है आप गर्मी से तुराहत मिले कि अब हालात कैसे है सबीन पानी पानी पढ़े हैं शाहर के जब होज आधार कि नाने चालू कर वादिया सब अपनी कमाई जर्णा कर रहा है हालात क्या जिए कही रास्ता है हालात थी है कि मगवान वेरबान है पानी के रहा रहते हैं है